नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, kaushal rojgar nigam की तरफ से दो तीन दिन पहले ही जो एक्सपीरियंस अपडेट के मैसेज आए थे, उसके बाद काफ़ी सारे साथियों ने अपना जो एक्सपीरियंस अपडेट भी किया, लेकिन अब जब चेक कर रहे हैं तो काफ़ी सारे साथियों के सामने एक दूसरी जो है परेशानी स्टार्ट हो गई है, एक्सपीरियंस रिजेक्ट होना स्टार्ट हो गए हैं। देख लीजिए यहाँ पर, यानी कि वेरीफाइड कम के हुए हैं लेकिन रिजेक्ट ज़्यादा के हो रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, dear your experience has been rejected by the respective department on HKRN portal, यानी कि उनके जो डिपार्टमेंट है वो रिजेक्ट कर रहे हैं। एक तो ये मैसेज है जो कि काफ़ी बैड न्यूज़ है। इसके बाद एक और दूसरा जो मैसेज आया है ये भी एक बहुत सी बैड न्यूज़ है। इसे दोस्तों बहुत सारे कर्मचारी मतलब एक तरह से समझ सकते हैं कि ये जो kaushal rojgar nigam है यूज एंड थ्रो वाली पॉलिसी अपना रहा है। यहाँ पर कुछ इसी तरह का मैसेज है, देख सकते हैं एक साथी का जो टर्मिनेशन का मैसेज आया है उनके पास, यहाँ पर पंद्रह दिन का जो टाइम दिया जाता है टर्मिनेट करने से पहले। हालांकि ये जो पंद्रह दिन का टाइम है ये भी कुछ ही विभाग देते हैं, वरना कुछ विभाग तो सीधे ही निकाल देते हैं। वैसे रूल तो ये कहता है पंद्रह दिन का टाइम दिया जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि your HKRN contract termination notice period of जो fifteen days has been started from date चौबीस छः यानी कि दो हज़ार बाईस से, and you will be relieved from the HKRN on date, यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो पंद्रह दिन का टाइम है वो स्टार्ट हो गया है इतनी तारीख से, और आपको इतनी तारीख को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि टर्मिनेट एक तरह रिलीव कर दिया जाएगा दोस्तों kaushal rojgar nigam से। तो दोस्तों kaushal rojgar nigam ये इनके मान लीजिए कि यूज एंड थ्रो की पॉलिसी अपना रहा है, जब तक कर्मचारी की जरूरत है तब तक उसको रख लीजिए, दो महीने, तीन महीने, चार महीने। कई मामलों में तो ये भी देखने में आया है कि कर्मचारी का एक साल का कॉन्ट्रैक्ट था लेकिन बीच में ही उसको जो है बाहर कर दिया गया। तो जितनी खुशी उस समय जब kaushal rojgar nigam बनाया गया था तो कर्मचारियों के मन में थी भाई क्या कुछ मतलब एक कुछ अच्छा होने जा रहा है कर्मचारियों के साथ, लेकिन वो चीज़ें अच्छी साबित नहीं हो पा रही हैं बहुत सारी जगह पर। कुछ साथियों के साथ ठीक है, अच्छा भी हुआ, कुछ की सैलरी बढ़ी है, कुछ काम कर रहे हैं अच्छे से, लेकिन बहुत सारे कर्मचारियों के साथ दोस्तों अन्याय भी हो रहा है। टाइम पीरियड से पहले ही उनको हटाया भी जा रहा है। तो बुरी खबरें भी आनी स्टार्ट हो गई हैं। kaushal rojgar nigam इतना अच्छा यानी कि जितना सोचा जा रहा था उतना अच्छा भी साबित यहाँ पर नहीं होता हुआ नजर आ रहा है दोस्तों। तो दो छोटे छोटे आप मैसेज हैं जो आप लोगों के लिए थे। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड kaushal rojgar nigam से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.